पार्टी का वर्चस्व बचाने के लिए इस यात्रा को दिन पर दिन आगे बढ़ा रही है एक तरफ कॉंग्रिस को उमीध है कि इस यात्रा से आने वाले चुनावों में उसे फायदा होगा तो वहीं दूसरी तरफ तमाम राजनितिक दल उनकी इस यात्रा का मजाग उडा रही है राहूल गांधी को इस यात्रा में यू तो कॉंग्रेस के तमाम कारेकरताओं का समर्थन मिल रहा है लेकिन पहली बार उनकी यात्रा में फिल्म इंडस्ट्री से एक बड़ा सितारा शामिल हुआ और इसके बाद से ही कयास लगाये जा रहे हैं कि क्या इस सितारे ने कॉंग्रेस का दामन थाम लिया है हम बात कर रहे हैं बॉलिवुड अभिनेत्री और फेमस फिल्म मेकर पूजा भट की दरसल पूजा भट रहुल गांधी के साथ भारत जोडो यात्रा का हिस्सा बनती हुई नजर आई यात्रा तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद पहुँची और यहां पर कॉंग्रेस ने ता रहुल गांधी के साथ पूजा भट भी दिखाई थी अब ऐसे में कयास बाजी का दौड शुरू हो गया है कि क्या पूजा भट कॉंग्रेस का हाथ थामने जा रही है बताते चले राहुल गांधी के साथ भारत जोडो यात्रा में नजर आ रही पूजा भट की कुछ फोटोस सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है इन फोटोस में आप देख सकते हैं कि पूजा भट राहुल गांधी के साथ चलते हुए बातचीत करती हुई दिखाई दे रही है राहुल गांधी के साथ वो एक फ्रेम में दिख रही है और यही तस्वीर सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा चर्चा का विशे बनी हुई है ऐसा इसलिए क्योंकि राहुल गांधी की भारत जोडो यात्रा में शामिल होने वाली वो पहली बॉलिवुड हस्ती है अब तक किसी भी आक्टर या फिर किसी भी बॉलिवुड हसीना ने आगया कर राहुल गांधी की यात्रा में शिर्गत नहीं की थी लेकिन पूजा भट ब्लाक कलर के कुर्ते और प्रेंटिट स्टोल में राजनेता वाले लुक में भारत जोडो यात्रा का हिस्सा बनती हुई नजर आई उन्होंने सभी समर्थोकों का अभिवादन किया इस दोरान कॉंग्रिस कारेकरता भी पूजा भट को देख कर काफी उतसाहित नजर आई देखते हुए भारत जोडो यात्रा जैसे प्रेयास सरहानिय है। हाला कि सुराभासकर भी ट्वीटर पर ही राउल गांधी का समर्थन करती हुई नजर आई थी जमीनी स्तर पर कोई भी फिल्म इंडस्ट्री से अगर आया है तो वो हैं सिर्फ पूजा भट पूजा भट को देखने के बाद अब लोगों ने ये पूछना शुरू कर दिया है कि क्या पूजा ने कॉंग्रिस जोइन कर ली है आपका क्या कुछ कहना है? कमेंट बॉक्स में अपनी राए हमें जरूरा है.